Hello and welcome back guys, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का विषय मैं लेकर आया हूं वार्षिक परीक्षा 9वीं और 11वीं। 9वीं और 11वीं में एक बार और संशोधन हुआ है, वही संशोधन को लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ। जिस प्रकार के संशोधन हो रहे हैं, मैं एक वन टू वन अपडेट लेकर आपके सामने आ रहा हूँ। यदि किसी प्रकार का बदलाव इसमें होता है तो फिर मैं आपको बदलाव बताऊँगा। टाइम टेबल पहले से ही मैंने वीडियो बना दिया गया है और उस वीडियो को आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, तो दोनों आदेश के माध्यम से आप उनको देख सकते हैं कि पहली पाली वाला और ये आदेश एक नया आया है एक तीन दो हज़ार एक तीन दो हज़ार चौबीस का। अब देखते हैं, ये आदेश लोक शिक्षण संचालनालय के हैं, सभी के लिए समस्त संभागीय आयुक्त संचालनालय मध्य प्रदेश, प्राचार्य हाई स्कूल हायर सेकेंडरी, जिला शिक्षा अधिकारी। विषय शैक्षणिक सत्र 2023-24 में 11वीं की वार्षिक परीक्षा समय सरणी। मतलब कहने का मतलब ये है कि इसमें केवल 11वीं के जो प्रश्न पत्र थे उनके लिए समय का संशोधन किया गया है। बाकी जो जिस प्रकार से 9वीं का था यथावत वो रही वही रहेगा। पहली पाली में सुबह होने वाला था, वहाँ वैसा का वैसा ही रहेगा। आगे देखते हैं, संदर्भित पत्र शैक्षणिक सत्र 2023-24 में 9वीं और 11वीं की वार्षिक परीक्षा की समय सारणी जारी कर दी गई थी एक महीने पहले। आहार्य अपहार्य कारणों के कारण 11वीं की वार्षिक परीक्षा 6, 7, 11 और 14, यानी कि कक्षा 11वीं में जो 6 तारीख को, 7 तारीख को, 11 तारीख को और 14 तारीख को, 14 मार्च 2024 आयोजित की समय के अनुसार संशोधन, यानी कि टाइम टेबल भी दे दिया है। 6 तारीख के दिन जो 11वीं का पेपर राजनीति शास्त्र का था उसका समय था प्रातः 9 बजे से, तो ये 9 बजे का समय दोपहर पाँच, 2 से 5 हो गया है। फिर यहाँ पर 7 तारीख के दिन संस्कृत का जो पेपर था आपका, जो 11वीं क्लास में संस्कृत जिन बच्चों के पास ऐच्छिक है उनके लिए 9 से 12 था, वह 2 से 5 हो गया है। और फिर 11 तारीख को गणित का पेपर था 9 से 12 में, तो वो 2 से 5 हो गया है। फिर 14 तारीख में भौतिक शास्त्र का और अर्थशास्त्र का पेपर, तो वो 9 से 12 में था, यानी कि 2 से 5 हो गया। यानी कि 4 पेपरों में बदलाव हुआ है, वो भी कक्षा 11वीं के और 9वीं के वैसे के वैसे ही पेपर रहेंगे। समय रहेगा 9वीं का सुबह का और 11वीं का जो पेपर में संशोधन हुआ उसके अनुसार रहेगा। और किसी भी प्रकार का अपडेट समय से संबंधित या 9वीं 11वीं से संबंधित जो भी आपका आदेश आएगा उसको मैं हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में। और हमारे टाइम टेबल की लिंक देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट के माध्यम से या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर भी आप 9वीं 11वीं का टाइम टेबल देख सकते हैं। और इस आदेश, आदेश के अनुसार आप उस समय को देख सकते हो। यदि परिवर्तन होता है तो हम आदेश के माध्यम से आपको बता देंगे। जय हिंद साथियों, अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं हम। Tata, bye bye.